दोस्तों मेरा नाम राशित जहीर है और आप देख रहे हैं मेरा निउस चेलल जिसका नाम है निउस नाइन टीवी असदुदीन उवेसी ने कहा कि जो लोकसभा नई बनाई गई है संसत भमन जो बनाया गया है उसका उदगाटन लोकसभा स्पीकर को करना चाहिए ओम बिरला जी को उन्होंने सन्विधान के अंदर से 531 करके कोई आर्टिकल का हवाला भी दिया और कहा कि लोकसभा का जो कस्टोडियन है वो बेसिकली लोकसभा स्पीकर होता है लेकिन परधान मंत्री जी कर रहे है कौन रोक सकता है साहब लेकिन अब इसका बहिशकार किया है 19 पार्टियों ने मैं आपकी स्क्रीन पर लगाउंगा मैंने उन पार्टियों को बड़ा गौर से देखा दर्शको उसके अंदर परधान मंतरी नरेंदर मोधी जी तमाम पार्टियों के लोगों को इन्वाइट करना है कि हम उदगातन करना है 28 मैं को आप आईए 19 पार्टियों जो विपक्ष की हैं उन्होंने कहा साहाब अगर आप करेंगे राष्ट पति को नहीं करेंगे तो हम नहीं आएंगे अब यह बिल्कुल जारी हो चुका है लेकिन 19 पार्टियों के जो वो सेकुलर के पुजारी जैसे कहा करते हैं सदुद्धिन ओवेशी साहब उसके अंदर उत्तर परदेश की आरेलडी तो है बहुत चोटी-चोटी सी पार्टिया भी है जो मैंने भी पहली बारी सुना नव्तर चुको लेकिन उन 19 पार्टियों में विपक्ष के उसी मैं कहा रहा हूं मं प्लसियर दो लोग सबा के मेंबर लोगों की परिशानियों को दूर करते हैं अपने जाकर के वहीं जो उनका हैड ओफिस बना हुआ है उन लोगों को आप अपने साथ में लगाना पसंद करते हैं भारतिये जनता पार्टी हिंदुत की सरकार की बाद जैसे कही जाती है वो तो असदुदीन उवेसी के पार्टी को बुलाती है उद्गाटन में लेकिन आपका दिल इतना बड़ा नहीं हो पाया है कॉंग्रेस आई हो समाजवादी पार्टी और बाकी तमाम वे पक्षी दल मैं अब आपको नाम दिखा के जोनाओंगा इन लोगों नहीं कहा असदु करके जिसके माते पर तमगा लगा दिया कि आप मुस्लिम पार्टी के सर्वे सर्वा हो आप मावरी मस्जिद की बात हो हाशिम पुरा की बात हो बिहार की मस्जिद जलाने की बात हो उस पर बोलने वाला एक अकेला वाहिद शखस उसके बारे में आप अपने पास यूं नही बुलाते हैं कि ये मुसल्मानों की बात करता है चलिए हम मान लेते हैं कि वो राजनीती भी करता तो बुराई क्या है क्या बहुजन समाज पार्टी के मायावती दलीतों पर राजनीती नहीं करती हैं क्या मुलायम सिंग नियादों पर राजनीती नहीं करते थे बेनी परसाद वर्मार और जो है सोनेलाल पटेल अनु पटेल के फादर पुरानी जितनी भी लोग आप नाम याद आ सकते हैं क्या करते नहीं थे पिछलों की राज नहीं थी बताईए किसने नहीं की अगर ये मुसल्मानों पे जुम होते हुए देश के दूसरे नंबर की आबादी का नेता जिसे उसके आबादी नहीं पीछे डाल रखा है वो अगर बात कह रहा है तो उसे आप अपने साथ भी नहीं रख रहे हैं कि ऐसी चीज में जो आपका कॉमन एजेंडा है यानि कि आपको बहिशकार करना है वो भी यही बात कह रहा है शक्स लेकिन आप में उसमें इतना फर भाई देता है उसे आपने फिरकाप परस बना के साइड में कर दिया तो भारते जनता फार्टी कमज़ागा में इसमेहरे में बेतर हो गई कि उन्होंने असदुदीन को दूबला लिया वरना वो भी कहते नहीं आप मुसलमानों की बात करते हैं आपको इंविटेशन नहीं और आपका केविन भी अलग बना देंगे लोग सबा में लेकिन उन्होंने ऐसा नहीं किया आप सैकुलरिजम की बात करने वाले कमज़ूर की बात करने वाले मुसलमानों की बात करने वाले दलितों की बात करने वाले एक नेता को साथ ने रख सकते हैं जबके आपने एक ऐस बार आप देखेंगे कि क्या-क्या नाम उनके थे देखिए यह पूरा का पूरा लिखा कि देश की संसत के नए भवन का उद्गाटन है या मोदी जी का निजी गहरा प्रवेश यह अलग बात है लेकिन उसमें देखिए आपके कौन-कौन सी पार्टी है रा विदु थलाई च सर्विल मुनेतर कड़गम नीचे से जाईए रिवोलेशनरी सोचलिश पार्टी आपने नाम सुना है सुना है नाम होंगी बली बली पार्टी कोई लोग सरकारी भी चला रहा है लेकिन आपको इन 19 पार्टियों में एक AI MIM का नाम नहीं रखना था चुकि इन तमाम पार्ट भागेदारी की बात करेगा लेकिन आप यकीन मानियें कि जिस परकार का ये शक्स है मैं इनसे कई जगा इखतलाफ भी रखता हूं लेकिन मैंने बहुत गोर से इसका जो है इन्वेस्टिगेट किया जितनी मीरे अंदर अकल अल्ला ने दी थी मुझे मैसूस यह हुआ कि वा भी किया या कोई एक बंदा ऐसा बता सकते हैं जो गोदी मीडिया के अंदर जो इस बात को भी उठा रहा हूं कि आपने साथ विधायकों वाली दो लोग सभा मेंबर वाली और दो एमेल सी वाली लिपार्टी को भी शामिल लिए अपने साथ लेकिन उसने कितनी सन्विधान पड़ी लिखी इंदाज में बात की कि बाकी लोगों को जाहिल साबित कर दिया उसने का सम्विधान के मताबिक लोग सभा के स्पीकर को करना चाहिए ना कि राश्पती को आप तो जजबाती तकरीर करे जा रहे हैं अगर नरेंडर मोधी पर यह आरूप लाप लगाते हैं क काम किया था उन्होंने और उसके बाद क्या मुसल्मान को चीफ फिनिस्टर बनाने का कोई माम के ले सकता हैं अभी करनाटक के अंदर दर्शकों सिर्फ डिप्किसीम की बात की थी हाला कि भारते जिंदा पार्टी का वकवोड का मुला ना था मैंने उसको जो है कंडें किया निकल कर आ जाती है तो कोई बुरी बात है कॉंग्रिस ने पहले बनाई नहीं है क्या लेकिन दर्शकों बात इतनी है यह तो हो गया इनका लेखा जो का लेकिन जो दिवाना जो पागल तुमारी बात कह रहा है क्या आप लोग उसके साथ हैं एक मिनट में एक वोट आपके ह सारी कोशिशे कैसी कैसी अलग अलग करके रख दी हैं अभी समाजवादी पार्टी का पूर उत्तर प्रदेश के अंदर शोर था माया वत्ति को साइलेंट किया गया आरोप के अनुसार चुप बैठी रही बहुत सारा दली वोट भारती जिनता पार्टी पे चला गया और सम में भी कोई दोराएं नहीं है मैं कह रहा हूं आप से दिल्ली के अंदर यह चुप भी बैठें जब केजरी वाल लड़ें लेकिन बाकी अलेक्शन में कभी कभी जो सीट्स आपको दिखाई देती हैं वहां तो आप अपना वजन दिखाईए दलित तो नहीं कहता है कि यह का अब उसे आपने चपरासी तक तो बनाया नहीं बेचारे को यहां इधर जीजन में वो क्या काम करेगा कौन से मसले को हल करेगा मसले हल राजनीती से तो होंगे ना इसमें भी कोई दोराएं नहीं कि जब आएंगे इसके अंदर बिहार के अंदर जैसे पांच लोग आगए ऐसा होता है बहुजन समाज पार्टी को कई बार तोड़कर लोग भागें पिर वो जाके मजबूत हो जाती है चुकि मजबूत तो आपके वोट से होना है ना आप मत कहिएगा ये बात मैं खुद कह रहा हूं बिहार के अंदर पांच विधायक आये थे उसके बाद अलजाम लगा दिया के हरा दिया तो उसके बाद वो विधायक चली भी गए इसमें पर दो रहाय नहीं भाग गाए वो छोड़के आया मायम को कौन सी मायम सौरी लेकिन आपका काम इतना आगे तक सोचने का नहीं है आपका काम तो इतना है कि यह सम्वेधानिक बात करता है तुमारी तो मुलायम सिंग को पसंद करते हैं आप और हम जो कि इनसाफ की बात किया दीती उस नकरात्मक माहुल में और ये आदमी बात कहता है आप इसके साथ ख़ले नहीं होता है चलिए बहराल देखिए एक शेर के साथ अपनी बात खतम करूँगा लाम इकबाल ने कहा कि वतन की फि हैं आसमानों में इस बात के बारे में सोच लो पढ़ लो आपको ख़बर कैसी लगी अपनी राय कमेंट्स बॉक में जरूर दीजिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए शेर कीजिए नेक्स टाइम में किसी खबर के साथ आता हूं जैए